नमस्कार दोस्तों B to C India YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज ये वीडियो बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। अगर पूरा वीडियो देखोगे आप, पूरा नॉलेज का लेवल बढ़ जाएगा और आपके बहुत सारे डाउट्स, क्वेरी सब सॉल्व हो जाएंगे। और हमेशा की तरह आपका प्यार बनाए रखना, इस वीडियो पे लाइक करना और कमेंट करके ज़रूर बताना, एक से दस तक रेट करना इस वीडियो को। तो दोस्तों, आज के वीडियो का मैं टॉपिक इसमें मैंने लिया है कि जनरली आप वीडियो देखते हैं यूट्यूब का, उस पर रेट क्यों नहीं बताए जाते हैं, क्या लॉजिक लॉजिक है। सेकंड है कि लोगों का एक क्वेश्चन रहता है कि सर एक एक ऐसा मैन्युफैक्चर बताओ जहाँ से अपना काम चालू कर दें, जैसे एक साड़ी में बता दो बेस्ट और एक सूट में, एक कुर्ती में, ऐसे रहता है लोगों का अपना विचार कि एक एक बता दो, जिससे बस हम उनसे एक एक से चालू करेंगे, बस आराम से चालू करते रहेंगे। और सेकंड क्वेश्चन है कि मतलब हम कैसे पता लगाएं कि हमने जो बाय किया है वो मतलब हाई रेट पे बाय कर लिया है या फिर मतलब अच्छा रेट नहीं है, वो कैसे पता करें। ये तीन क्वेश्चन है, बहुत ट्रिकी है, लेकिन इसमें ये हल्का सा क्वेश्चन लग रहा होगा लेकिन बहुत ही नॉलेज वाले आंसर मैं आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं एक चीज़ कवर कर लेता हूँ कि सर YouTube पे रेट क्यों नहीं बताए जाते हैं। तो सर ऐसा है कि देखिए, जो YouTube पे है ना, मैक्सिमम मैं क्यों बोलता रहता हूँ बार बार, ये रियलिटी है कि YouTube पे अभी भी ना आप जो जिन किसी को भी मैन्युफैक्चर समझ के बैठे हो, कोई मैन्युफैक्चर है ही नहीं, एक्चुअली ये है। उसमें एक आध परसेंट का मैं इसलिए मतलब वो नहीं करता, क्लेम नहीं करता, क्योंकि मैं सारा वीडियो भी नहीं देखता, मैं हमेशा यही चीज़ बोलता हूँ आपको, तो मैं ऐसा हर किसी को क्लेम नहीं कर सकता। लेकिन मैं इतना इतना समझ लो आपको 98% तक तो मैं इतना बोल सकता हूँ कि मतलब मैन्युफैक्चर है ही नहीं, ठीक है। तो इसी हिसाब से आप जब एक चीज़ बताओ, बस कोई बंदा जब दूसरे का प्रोडक्ट बेच रहा है, अगर वो रेट बता देगा, उसका कॉम्पिटिटर भी तो वही चीज़ बेच रहा होगा ना, तो वो भी रेट अगर बता देगा तो आपस में ही इन दोनों में मगजमारी हो जाएगा और उनमें ही कंपटीशन हो जाएगा। तो कंपटीशन जहाँ पे होता है वहाँ पे मार्जिन कम होते जाते हैं, और कम मार्जिन में इतना बड़ा सेटअप चला के रखना, इतना सारा मैन पावर रखना, उनका खर्चा निकालना किसी के बस की बात नहीं है। तो इन किसी की बस की बात नहीं है, तो इन लोगों की बस की बात नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे रेट नहीं बताते कॉम्पिटिशन के, क्योंकि अगर खुद का कोई प्रोडक्ट होगा अगर आदमी, तो उसका रेट बताने में प्रॉब्लम नहीं है। और बहुत सारे लोग हैं, आपने देखा रेट भी बताते हैं और वो बनाते भी नहीं अपना प्रोडक्ट, वो कैसे बनाते हैं वहाँ पे आपने ज़्यादातर वीडियो में आपने देखा होगा, मैं हर वीडियो को नहीं, मैं ज़्यादातर मैक्सिमम बता रहा हूँ, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा ऐसी जगह पे ऐसा काम हो रहा है कि जो एक्चुअल चीज़ जो आपके एरिया में बड़े-बड़े ट्रेडर होलसेलर बेच रहे हैं, वो चीज़ दो सौ की बेच रहे हैं ना, तो वो जानबूझ के आपको एक सौ बीस, डेढ़ सौ या सौ रुपये की बताई जाती है यूट्यूब के ऊपर, जिससे एटलीस्ट आप इंक्वायरी तो डालोगे। अगर जहाँ पर आपने इंक्वायरी डाला, हो सकता है कोई प्रोडक्ट पसंद ना आए, हो सकता है कोई कोई आइटम आपको पसंद ना आए, लेकिन आप कुछ तो वहाँ से ऑर्डर करोगे करोगे। एक बार अगर वहाँ से हुआ कुछ आपको ऐसा लगेगा यार हाँ लो रेंज की है प्रोडक्ट, चलो ये तो ले ही लेते हैं, एक बार देख लेते हैं, ट्राई कर ले, तो वहाँ पे मैक्सिमम इंक्वायरी बढ़ाने के लिए सब चीज़ जानबूझ के किया जाता है। फिर लोग बोलते हैं ना कि सर यूट्यूब पे दिखाया कुछ, मिला कुछ और बाद में आया कुछ, तो वो भी होता है। जैसे आपको बिलिंग बनाया, बिलिंग आपको बना दे भाई दो सौ दो सौ की साड़ी है ये है, अब उसमें वो डालेगा वही सौ रुपये वाली, या फिर आपको दिखाई यूट्यूब पे वो दो सौ रुपये की थी, जब आपको क्लेम करोगे ना तो वो सौ रुपये के हिसाब से बिल भी बनाएगा, लेकिन जो साड़ी आप सेलेक्ट किए वो नहीं भेजेगा। तो ये जो रिपीटेड जो प्रॉब्लम आ रही है ना, वो इसलिए आ रही है।
तो इस सिचुएशन में एक ही चीज़ है कि देखिए आप कम कहीं से भी बाय करो तो थोड़ा सा आपका मार्केट सर्वे ज़रूर होना चाहिए, आपका नियर बाय मार्केट में क्या चल रहा है वो सर्वे ज़रूर होना चाहिए, उसके बाद ही आप बाय करें, क्योंकि इसी हिसाब से रेट नहीं बताए जाते हैं। अगर मार्केट में आप टैली कर लोगे ना सारी जगह के रेट, तब आप समझ पाओगे। और नहीं है तो आप ऐसा नहीं है कि भाई अगर आपको छोटा मोटा बाय करना है, आपको एक सही मैं आपको एक एडवाइस देता हूँ, अगर आपको छोटा मोटा बाय करना है तो आप होलसेलर से बाय कर सकते हैं, मतलब दस बीस हज़ार तक अगर आपको बाय करना है इनिशियली के लिए कुछ तो आप प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आप, अगर आपको पता है कि दस बीस हज़ार में कोई बिजनेस तो होता नहीं है, ये सब कहने वाली बात है कि पाँच हज़ार में बिजनेस कर लो, दस हज़ार में बिजनेस कर लो, आपको लगता है क्या दस पाँच हज़ार में कोई बिजनेस कर पाएगा? आपको देखो, आपको अगर अपने घर का भी खर्चा लगाना है ना तो एटलीस्ट आपको अपने महीने का ना दो लाख का टर्नओवर घुमाना पड़ेगा। दो लाख रुपए आपको मतलब सेलिंग और बाइंग ये सब, सॉरी बाइंग करनी पड़ेगी आपको, ठीक है, तब जाके अपने आप खर्चा, खर, घर का खर्चा चला सकते हैं। अब समझ लो अगर बीस परसेंट भी मार्जिन रखते हैं ना दो लाख के अंदर तो चालीस हज़ार कमाएंगे। चालीस का हज़ार के अंदर आप रेंट वगैरह, मैन पावर वगैरह और बाकी एक्सपेंडिचर है जो भी है, यूटिलिटीज़ का खर्चा हो गया, लाइट बिल, एयरटर्म जेटर्म, बाइक खर्चा, ये सब निकालने के बाद आपको वही बीस पच्चीस हज़ार बचने वाला है बस। तो बीस पच्चीस हज़ार मतलब घर के ही खर्चा चलेगा। तो समझ लो आप दस बीस हज़ार में नौकरी वो करने वाले नहीं हो, बिजनेस करने वाले नहीं है, ये फालतू चीज़ों में आप पढ़ो मत। इसलिए आप बिजनेस करना है ढंग से करो, नहीं तो फिर मत करो, मैं सही बता रहा हूँ। अगर इतना आसान रहता ना बिजनेस तो हर कोई बिजनेस ही करता, ये सब नौकरी नहीं होती, कुछ नहीं होता, सब बिजनेस ही करते हैं लोग। तो उस चीज़ पे ध्यान रखो। तो नेक्स्ट एक डाउट था लोगों का कि बोले कि सर अगर हमको एक एक मैन्युफैक्चर मिल जाए सूट साड़ी लहंगा कुर्ती वगैरह में, जिस चीज़ जिस प्रोडक्ट में वो डील करना चाहते हैं, तो हम आराम से बिजनेस कर पाएंगे। तो मैं उनके लिए एक ही आंसर देना चाहूँगा, सर ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। अगर ऐसा रहता ना तो ये मैन्युफैक्चर इतने सारे होते भी नहीं, क्योंकि देखिए सबके पैटर्न अलग हैं, सबके डिज़ाइन अलग हैं, सबके रेट्स अलग हैं, हर चीज़ में हर लोग माहिर नहीं है। मतलब कोई चीज़ अगर आपको समझ लो कुर्ती है, कुर्ती के अलग अलग फैब्रिक में अलग अलग लोग माहिर हैं, अलग अलग डिज़ाइंस के लिए अलग अलग माहिर हैं। अभी डिज़ाइनर भी एक नहीं है कि भाई एक ही चीज़ पैटर्न पूरे मतलब मार्केट में चल रहा है तो आप वही यूज कर पाओगे। सबके डिज़ाइनर के ऊपर, सबके डिज़ाइनर के दिमाग का वो सब चीज़ अलग अलग रहता है। जो मार्केट ने पकड़ लिया वही हिट है आज के टाइम पे। तो आप ऐसे डिपेंड नहीं रह सकते कि अगर आपको मान लो साड़ी का एक मैन्युफैक्चर मिलेगा, साड़ी में इतनी सारी वैरायटी रहती है, हर के पास वो चीज़ अपना वो नहीं रहता। अभी जैसे अभी आपको एक एग्जांपल देता हूँ, आप सपोज जहाँ पे भी रह रहे हो, जो आपका होम टाउन है, वहाँ पे आपकी जो ज़रूरतमंद चीज़ें हैं उनके लिए आप कैसे सप्लायर फिक्स करते हो। जैसे आपको राशन लाना है तो आप सोच लो कि आपके वहाँ पे बाबा भी रहे, पापा भी रहे, आप खुद भी रह रहे हो, तो इतना सारा इतना सारे एज का एक्सपीरियंस के बाद आप कोई ना कोई एक दो बंदा डिसाइड करते हो कि भाई अगर हमको राशन भी लाना है तो ये दो तीन दुकान से लाना है, और इस पीस ये बंदे पे से यही चीज़ लेके आना है, ये बंदे पे से ये लेके आना है, बाकी आइटम इससे ले सकते हैं। तो इस हिसाब से इतना टाइम लग जाता है हम एक, एक फिक्स सप्लायर करने के लिए। तो समझ लो एक फिक्स सप्लाई करने के लिए हमको इतना वक्त लग गया। तो ऐसे ही इतने सारे जो पार्टी रहती है ना, वहाँ पे आपको उतना टाइम लगेगा। अगर आपको मेडिकल का लगा लो, आपका नियर बाई मेडिकल कौन सा डॉक्टर अच्छा है, कौन सा डॉक्टर सस्ता है, इस हिसाब से लोग डिसाइड करते हैं कि भाई ये डॉक्टर अच्छा भी है, सस्ता भी है और अपना फालतू चीज़ों में हमको नहीं डालता है। तो इस हिसाब से लोग पीढ़ी दर पीढ़ी आपको मतलब अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से डिसाइड करते हैं कि हमको इसके पास जाना है। अगर मान लो बहुत सारी चीज़ ऐसा नहीं है कि अब वही चीज़ ऐसा नहीं कि आप अपने जो भी फादर ने अपने जो सेलेक्ट किया वही आप करते रहोगे। हो सकता है कोई नया चीज़ चालू हो जाए, कोई नया कोई स्टार्टअप चालू हो जाए, उससे भी अच्छा चीज़ देने वाला हो आपको, तो आप वहाँ पे जुड़ जाओगे। ऐसे ही मार्केट के अंदर होता है कि आपको कोई भी एक चीज़ फिक्स करने के लिए ना एक मैन्युफैक्चर से आप नहीं जुड़ सकते, क्योंकि अगर आपकी नॉलेज का जितना लेवल है आप उतने ही सप्लाई ढूंढ पाओगे, उसमें से बेस्ट ढूंढ पाओगे। जैसे जैसे आपका नॉलेज का लेवल बढ़ेगा या फिर किसी से गाइडेंस लोगे, उसके नॉलेज का जो लेवल रहेगा उसमें से आपको बेस्ट चीज़ बता पाएगा। तो ये जर्नी कभी ख़त्म नहीं होती कि आपको कोई एक बेस्ट मैन्युफैक्चर बता दे, क्योंकि एक सिटी के अंदर ना लाखों सप्लायर हैं, उसमें से मान लो दस परसेंट भी या पाँच परसेंट भी मैन्युफैक्चर हुए ना, उनमें से आपको ढूँढने के लिए ना कम से कम दस बीस हज़ार लोगों में से एक बंदा ढूंढना पड़ेगा, तो वो आप ढूंढ नहीं पाओगे। उसमें से भी हो सकता है कि वो हर चीज़ में माहिर ना हो, कोई एक चीज़ में माहिर हो। तो ऐसे करके आपको कोई एक पर्टिकुलर कोई साड़ी से साड़ी के साथ भी काम करना है, साड़ी वाले सप्लायर के साथ, तब भी आपको पाँच से दस मैन्युफैक्चर आपको अपने लिए ढूंढ के रखने पड़ेंगे। हो सकता है किसी का पैटर्न किसी ने लॉन्च किया, आपको पसंद ही नहीं है, आपकी ऑडियंस कस्टमर को पसंद ही नहीं आया, तो आप कैसे सेल करोगे उसका। हाँ, कुछ ऐसे सप्लायर रहते हैं कि भाई उनके साथ, जैसे अभी लक्ष्मीपति साड़ी हो गया, सुभाष साड़ी हो गया, इनका क्या है कि ये सब मोनोपोली वाला सिस्टम है और मार्केट ने इनका टेस्ट पकड़ लिया है, तो इनके साथ आप काम करोगे तो आप करते जाओगे आगे, तो प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं कि जो होलसेलर इनका माल बेचते हैं बाकी का नहीं बेचते, बाकी भी चीज़ भी उनके पास रखनी पड़ती है। तो ऐसे ही हम एक ही सप्लायर से, एक ही टाइप के सप्लायर से हम लोग कभी डील नहीं कर सकते। नेक्स्ट सवाल है लोगों का कि सर हमने जो प्रोडक्ट ख़रीदा है या हम लोग खरीदने वाले, हम कैसे पता करेंगे हमने सही रेट पे ख़रीदा नहीं ख़रीदा है। उससे पहले एक चीज़ बता देता हूँ, अगर आप सही में सीरियस हो बिजनेस करने के लिए, आपको सही में सीरियस बिजनेस के लिए, तो मैं अपना बता देता हूँ, मैंने पूरा Textile market के अंदर ना पूरा रिसर्च किया है, पूरा मैंने टाइम बिताया, तो उसके बेस पर मैंने मैन्युफैक्चरर्स का डिटेल निकाल के, जो रियल मैन्युफैक्चर है, खाली बोलने वाले मैन्युफैक्चर नहीं है कि मैं कोई भी बोल दिया कि YouTube पे मैन्युफैक्चर हूँ और वो आप मान जाते हैं। उसमें जो रियल मैन्युफैक्चर जिनसे वो लोग लेते हैं, होलसेलर्स लेते हैं, ऑनलाइन वाले हो गए ऑफलाइन वाले, उन मैन्युफैक्चर का पूरा डेटा बना रखा है मैंने, सूट साड़ी लहंगा कुर्ती गाउन वगैरह सबका बना रखा है। अगर आपको डायरेक्ट उनसे बाय करना है तो उसके लिए आपको membership लेना रहेगा। Membership पेड जरूर है, लेकिन बहुत काम किया। और अपना इतना ग्रुप, ज़बरदस्त ग्रुप चल रहा है कि उसमें सब लोग अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं, जहाँ से भी बाय करते हैं वहाँ से भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करते रहते हैं। तो वो एक ग्रुप बनाया, अगर आपको ज्वाइन करना है तो वो व्हाट्सअप नंबर दिया है, membership के लिए आपसे हाई करके membership डिटेल मांग सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ज्वाइन कर, लेकिन एक मैं हंड्रेड परसेंट आपके दावे के साथ बोल सकता हूँ कि आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलेगा। क्योंकि देखो, अगर आप ज़्यादा नहीं बोल रहा मैं, मैं ज़्यादा नहीं बोल रहा, वैसे तो बहुत बड़ा बेनिफिट है, एक, एक हल्का सा बेनिफिट बता देता हूँ कि अगर आप दस हज़ार का भी माल खरीदते हो ना मैन्युफैक्चर से, और वही चीज़ ज़्यादा नहीं फ़र्क हो, खाली दस परसेंट का भी फ़र्क आ गया ना, वैसे तो ट्रेडर ज़्यादा मार्जिन पे बेचते हैं ऑनलाइन वाले, अगर आपको ज़्यादा नहीं दस परसेंट का भी फ़र्क आ गया ना, तो आप दस हज़ार के अंदर ही एक मतलब दस हज़ार का भी माल खरीदोगे ना, तब membership का चार्ज निकल जाएगा और आपका पैसा बच जाएगा। सोच लो, इतना चार्जेस है। मैं membership का यहाँ पे इसलिए रिवील नहीं करता चाहता चार्ज कि क्या है ना, वो हर चीज़ सही नहीं रहता हर जगह पे।
और ये सारा डेटा आपको एक बार मिल जाएगा ना तो आप पूरे ज़िंदगी उनके साथ काम कर सकते हो आगे। और भी आप, ऐसा नहीं है कि ये वाला डेटा दे दिया, जो भी और भी रिसर्च करूँगा मैंने सारा डेटा आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता जाएगा वही चार्ज के अंदर। तो समझ लो अगर आपको दो लाख का ट्रांजेक्शन करना है, अगर दस हज़ार, दस परसेंट भी आपको बच गया ना तो बीस हज़ार रुपये तो एक महीने में बचा लोगे आप, मैं डायरेक्ट मैन्युफैक्चर खरीदने में, तो इतना बेनिफिट है। और नेक्स्ट मैं जो सवाल है उसका जवाब दे देता हूँ। तो सर उसके लिए एक ही चीज़ है, आप जहाँ से भी अभी खरीद रहे हो ना, यहाँ से जहाँ से खरीदने वाले हो वहाँ कुछ नहीं, आप सैंपल ले लो और आपका जो लोकल मार्केट है ना वहाँ पे एक बार सर्वे कर लो, आपकी हकीकत आपको पता लग जाएगी। आप उस प्रोडक्ट को ना आपके जो रिटेलर रहेगा ना आपके नियर बाई, उसको बेच के देख लेना बस, तो आपको वो सही कीमत बता देगा उस चीज़ का कि प्रोडक्ट का क्या कीमत है। क्योंकि देखो आप नए हो, आपको समझ नहीं है, मैं सही बता रहा हूँ, मैं थोड़ा गलत बोल जाता हूँ कभी कभार, माफ़ कर देना, लेकिन आपको समझ नहीं है। लेकिन जो आपके यहाँ पे जो दो चार साल पाँच साल से जो रिटेलर काम कर रहा है ना, उसको एक एक बारीकी का पता है। और बिजनेस में ऐसा नहीं है कि आप जो रिटेलर है आपको पूरी जानकारी दे देगा, आपकी हेल्प करेगा, क्योंकि उसको उसी चीज़ में कॉम्पिटिशन है और वो आपको ये हेल्प नहीं करेगा। कभी भी वो फील्ड का बंदा ना आपको हेल्प नहीं करेगा। इसलिए आप जहाँ से भी खरीदना चाहते हैं, आप नहीं मान रहे हो उस चीज़ को, ठीक है, आपको अगर ऐसा लगता है कि नहीं हम लोग डायरेक्ट मैन्युफैक्चर से ले रहे हैं, क्या पता, क्योंकि आपको बहुत सारी चीज़ें सही में पता नहीं है लोगों को, तो आप खाली एक चीज़ करके देख लेना, आप कोई भी एक सैंपल मंगाना, ज़्यादा मत मंगाओ, आपका पैसा खर्च हो जाएगा। वो सैंपल को ना मार्केट में एक कैटलॉग मंगा लो, जो भी है आपका जैसे भी बजट है, और मार्केट में जाके उसको सेल करने की कोशिश करना बस, तब आपको पूरा हकीकत पता लग जाए और आपकी आंखें खुल जाएंगी। मैं सही बोल रहा हूँ दावे के साथ। एक बार ये प्रैक्टिस करके देख लेना। अगर नहीं, अगर ये करना है, आपको ट्रस्ट है तो आप membership लो, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं, आप डायरेक्ट मैन्युफैक्चर से बाय करो और एंजॉय करो। और प्लीज़ ये रेट करके ज़रूर बताना वीडियो के आपने मैं जो जो क्वेश्चन के आंसर दिए हैं वो सही है कि नहीं। Thank you.